ओके बच्चों, तो अब आप ध्यान से देखना। सबसे पहले जैसा कि हमें यहाँ पर बताया गया है कि हमें एक पेंसिल लेना है, ठीक है, उसके बाद उसको शार्प करना है, उसके बाद उसका आउटपुट निकालना है। तो वही अब हम प्रैक्टिकल करेंगे, ठीक है। तो मैं पहले कैमरे को सेट कर देती हूँ ताकि आप लोगों को क्लियर दिखाई दे, ठीक है। थोड़ी प्रॉब्लम होगी आप लोगों को आ, क्योंकि मेरे पास कुछ सेट करने का नहीं, क्लास के बीच में मैं ये कर रही हूँ। तो पहले तो ये मेरा इनपुट है, ये तो पहले मेरा पेंसिल है, ठीक है। इसके बाद मैंने एक शार्पनर लिया है, ठीक है। अब मैं इसको शार्प करूँगी, यानी ये मेरा इनपुट डिवाइस है, ये मेरा इनपुट है और ये मेरा प्रोसेस है। अब मैंने पेंसिल इसमें डाला और अब मैं इसको प्रोसेस कर रही हूँ, मतलब अब ये देखो प्रोसेस हो रहा है। तो अब देखो पेंसिल मेरा प्रोसेस हो रहा है। अब हम इसका आउटपुट यानी शार्प पेंसिल मैं आपको दिखाऊंगी। तो मैंने मेरा आउटपुट, मेरा जो प्रोसेस का काम था वो हो चुका है। अब ये मेरा निकल के आया है शार्प पेंसिल, यानी ये मेरा ये मेरा आउटपुट है और ये मेरा प्रोसेस हो रहा था और ये आउटपुट है। इससे पहले अगर हम देखें तो मेरी पेंसिल ऐसी थी, ठीक है, ऐसी थी पेंसिल, और अब मैंने जब प्रोसेस कर लिया है तो आउटपुट उसका ऐसा है। तो इसमें भी यही बताया है, ठीक है। और ये आप सभी को भी प्रैक्टिकल करना है अभी, जस्ट ना, राइट नाउ. अगर अभी नहीं आप कर पाते तो कोई बात नहीं, आप बाद में कर लेना, लेकिन ये करना ज़रूरी है, ठीक है। Okay bye.